नमस्कार स्नेक मिल किचन मेबर आपका फिर से बहुत-बहुत स्वागत है आज हम बनाएंगे बहुत ही स्वाधिष्ट लौकी की बर्फी लौकी हमारे सरी के लिए बहुत ही फायतेमन होती है यह सबी जानते हैं लिए इसके बाद जू भी बहुत से लोग लोकी खाना लोकी के बर्फी बनाने के लिए आप एक लोपी ली है और इसे वह बबी करते चिल लेंगे इस तरह से आ जाले हम इसके उप़र का इससा निकालें गे और इसजी से बीकाट लेंगे अ उसका से चक्कों के साथ से अस्टिशाए चिल लेंगे है खों हम लोकी चीने बद़ और दोने कसे दो लेंगे हाई तो थूरा लेका को चाख ले देया है जिसा आपको पदा चाहिए नहीं अग Предक्रनी से इस को लिए एका उते स्लेक Topsten नहीं अपहले आपको नहीं ऐसा अब और आप अम इसे। अधे ऋटर में घ्रेट कर लेंगे। इसके लिए में पास झोपा रहें इसमें बहुत साइब और भी साथ हमेंड़ेरद बैशन से भी सालो की चिफ्टे बना शक्ते हम a जिसे बैब मुद्रों को और दोड़े करेंगे। अब यहां पर लोक्य को मैंने कद्दू गस कर दिया है और अब हम लोक्य का पानी निकाल देंगे जिस्ते कि आकर लोक्य में थ्रक कड़वापन रहेगा तो पानी के द्वार बाहर निकल जाएगा और बर्षी बहुत ही अच्छी बनेगी और अब हमें गैस कौन करना है उसके दूद्ध गी को लोकी में अच्छे मिलने के बाद अब करहूंगे यहां मैं एक लोकी ली थी और उससे अमेट करूँगी वन और हाफ ग्लास दूद ग्तूर्ट को डालने वाद हम इसे अच्छी तरह मिला लेंगे मैं इसमा आधा गला दूद और एड़ करूंगे अभी दूद को एड़ करने के बाद हमें चमत की शायता से इसको कंटिनूर चलाना है जब तेकि दूद अच्छी तरह गरम नहीं हो जाए क्योंकि अगर मैसा नहीं करेंगे तो लोकी का नीचे चिपकने का डर रहेगा पर ले बाद तो यह आप लोकी को टेस्ट कर लेना कि लोकी कहीं कडवी नहीं हो क्या आप टेस्ट ने करोगे तो आपकी पूरी मैत बैकार हो जाएगी सेकर बात ही आप कोशीश करें कि आगर बर्फी बना रहे हो तो आप को भारी पैंदे की कड़ाय ले जिसे कि इसे बनेगी और यहां पर देंगे लोकी अच्छी तरह हमारी पाक चुकी है और दूद में बहुत अच्छी दर उबाल रहा है यहां पर को दिख रहा होगा कि यहां पर गैस मीडिय में रखना है तेज बिल्कुल भी नहीं करना है और जब दूद पूरी तरह खतम हो जाएगा इसमें पुर्वी तरह मिल जाएगा मिक्स हो जाएगा तो इसके चीनी यहां पर देखिए दूर दूर लोकी में अच्छी तरह मिल चुका है इस वक्त हम आठ करेंगी चीनी यहां पर एक लोग के ले रहे हो तो चीनी पावबर बहुत है अगर मीठा मीडियम खाते और मीठ कि यहां पर में इसे तब सब बकाना जब तक इसका पानी चीने का पानी अच्छी तरह इसमें मिलने जाए पूरा पानी गायब ने हो जाए हमें अच्छी तरह मिलाना यह देख आप पूरा पानी गायब हो चुका है रोकी बहुत अच्छी तरह पक चुकी है और इस समय यहां कि मावे को इसमें मिला लेंगे मावे को इसमें इसमें पानी है इसमें दूद भी नहीं है मतलब लॉकी की बर्फी बनकर तयार है पूर रहांगे कि लापकी की बर्ष का कलर ऐसा चू है को भी लोकी बर्षई बनाता तो ऊसको कलर ऐसा जाता यतको अच्छा कड़ने के लिए सब्षद क्लार का इस्तिमाल करते हैं जो मैं भी करने वाल हुआ जिससे की देखने में सुंदर लगे यहां पर मैंने लिया है ग्रीन फूड कलर इसकी में पहले दूब बूलते ही डालूंगी और उसका हम चेक करेंगे अगर हमें आफसाता होगी तो हम और एट करेंगे पहले हम इसको अच्छी तरह मिला लेंगे पूरी बर्फी में क्योंकि कहते हैं कि जो चीज़ देखने में सुन्दर लगती है उसको खाने का मन्य करता है इसलिए हम इसमें फूर करेंगे इसको सुन्दर दिखाने के लिए लौकी की बर्फी में हम इस कलर को अच्छी तरह मिला लेंगे और अब मैं इसमें दो बून और एड़ करने वाली हूँ क्योंकि मुझे कलर कम लग रहा है इसलिए मैं दो बून और लोंगे इसमें कलर और उसके बाद हम इसको अच्छी तरह मिला लेंगे और अब देखिए लौकी की बर्फी में बहुत शांदा कलर आया है इसको मच्छी तरह मिला लेंगे और उसके बाद हम इसमें एड़ करेंगे थोज से ड्रैफूर्स ड्रैफूर्स में यहाँ पर मैंने लिए है काजू और बादम जिसको मैंने बारे काटा हुआ है अब इसको आधा ही मिलाएंगे और आधा बाद नहीं मिलाएंगे जिसे की बर्फी का स्वाथ भहत ही अच्छा आने वाला है ड्रैफुर को डालने के बाद हम अच्छी तरह इसको मिला लेंगे ड्रैफुर के बाद हम गेस कॉफ कर देंगे और उसको पाद हम लोके की बर्फिक को जमाने के त्यारे करेंगे जिसके लिए हम लेंगे एक ठाली और इस थाली में लगाँगी थोड़ा घी जिसे की बरफी चिक्के नहीं और उसके बाद हम बरफी को इसमें डाल देंगे इसमें प्लेट में डाल देंगी और उसके बाद हम इसको चम्मच की साथ से फैल आएंगे हम इसको बड़ाबर जमाना है करें से मोटा पतला नहीं होना चाहिए नहीं तो अच्छा नहीं लगेगा इस देखेंगे बहुत अच्छे तरह मैंने इसको जमा लिया है और अब जो बाकिये काजू बदम बचे वे थे उस तरह में गानिश करेंगे कि इसको हमें गरम में लगाना थंड़ा में नहीं लगाना क्यों अगरम थंड़े वन लगाएंगे तो यह अंदर शैट नहीं होंगे और उपर बिख्रे दिखेंगे और अच्छे ता गानिश करने के बाद हम इसा चम्मस की साथ्या से दबा देंगे इस तरह से ताकि काजू बदम अच्छे तरह इसमें सैट हो जाए इस देखें आप में अच्छे तरह इसको सैट कर दिया है और आप हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और ठंडा होने के बाद हम इसकी कटिंग करेंगे इसकी कटिंग आप जैसी चाव ऐसी कर सकते हो आप चाव तो इसको चोकोर काट सकते हो और चाव तो कतली सेप में भी से काट सकते हो तो आप लौकी बर्फी बनकर बिल्कुल तयार है तो इस पर आप इसी तर लौकी बर्फी बनाई है देखिए कि लौकी बर्फी बहुत ही टेस्टी और शांदर बनने वाली है तो आज की वीडियो कैसे लागी मुझे कमेंड बर्फ को जूरू बताईए अगर वीडियो सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस कर दीजिए और अगर आपने पसंद की रसीपी देखना चाहते है तो मुझे कमेंड बताईए मैं कोशिश करूं आपको बना के वह दिखा सकूं तो चलिए अब मिलते हैं नहीं वीडियो में नहीं रसीपी के साथ थैंक यू कर दो